तो दोस्तो अगर आपके पास एक website है चाहिए वो ब्लोगार में हो या वाट्पेस में हो उसमें RSS feed होना चाहिए बिना RSS feed के कोई भी website को AdSense approval नहीं देता है तो AdSense का approval आपको लेना है तो RSS feed आपने website में लगाना होता है तो दोस्तो RSS feed आप कहां से लाओगे और कैसे आप RSS feed एकाउंट क्रेट करोगे पूरा चीज़ दिखाऊंगा इस वीडियो में तो दोस्तो जो जो मेरे चैनल को नए देख रहा हो चैनल को जल्दी से साथकर के वेल आइगन को All कर दो ताकि मेरे इस तरह की वीडियो आपके पास तुरंत पहुच जाए तो इसके लिए दोस्तों आपको जाना होगा गोगल में जाने के बाद फीट बारनार लिंक ना आपका जो बैपसाइड है तो मेरा पहले जो बैपसाइड था बेंगली संबाद का उसमें एटसेंस को भी आपको दिखा देता हूँ और लो वालेंस के लिए उसमों अभी वह मुझे सस्पेंड़ कर दिया है 30 देस के लिए यानि 30 देन के लिए तो यह पर देख रहा हो मेर एकाउंट इस टेंपोरेरी सस्पेंड़ किया गया है लो वैलू ट्राफिक के लिए यानि मेरा जो ट्राफिक है बहुत काम है और मैं उस एटसेंस का एड़ को खुद ही क्लिक किया था इसलिए 30 दिन के लिए सस्पेंड़ कर दिया है पर मैं एपिल कर चुका हूँ तो दोस सब्सक्राइब है उसका URL आपको कॉपी कर लेना होगा तो इसको लगाओ आप लगाने के बाद क्लिक करो तो नेक्स्ट में जब भी आप क्लिक करो तो कुछ ते टाइम मिलेगा आपको लेने के बाद आपको ठीक ऐसा दिखेगा आपके समने यानि आप देख रहा है यह पर आइडेंटिफाइब फीड सोर्स और यहां पे दिख रहा है कि आपके लिए तो आपको अपको अधिक कर ना होगा तो आभी मुझे अरसे के लिए मुझे दो दूसरी वाला में क्लिक करना हुगा उसके बाद यहां पर नेक्स्ट कर देता हूं तो नेक्स्ट कर देने के बाद आभी देख रहा है यह पर क्या बोल रहा है यह पर फीड इंट्रिजेंस लाट इस वान फोट बानर प्रसेस्ट तो यह पर क्या बोला है मेरा फूट बैनर जो है ना वह बहुत ज्यादा बार गया है अभी इसको साइस कमाना होगा यानि यह पर साइस कमाने के लिए आपको क्या करना होगा कुछ नहीं सिंप्ल सी आप इससे नीचे आओ गये आने के बाद यह पर आपको क्लिक करना होगा तो दोस्तो अभी मेरा एरोर आ गया है ठीक है इसमें आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं है इसके लिए सिंप्ल सी आपको एक कोड में डिस्कुरिशन लिंक के दे दूंगा उसको यह पर लागाना होगा ठीक है तो इसको पहले देख लेता हूं तो यह पर जाने के तो इसको लागाने के बाद आप जब भी नेक्स्ट करोगा ना तो आपको देखिए यह पर वेल्कम टू लेस्ट आप बॉन्ट फीट फॉम यू तो ऐसा दिख रहा है तो दोस्तो अगर आपका वह पॉब्लेम दिखे तब ही आपको ऐसा करना है ठीक है तो अभी जो दिख बढ़ लेना है तो आप आप देख रहे हो और यह पॉड़ यूर फीट बढ़नार इस नाव इस लाइव और फूर ब्रेस अप लिटल तो यह पर फीट बनार तो बंग गया है अभी यह फे मैं डेक्स करके देखता हूं तो यह आपका फीड आड्रेस तो यह पर आप सारी दिखा सकते हो और यहां पे को व्रोह तो आपके आप अगर से ट्राफिक कर करना तो बहुतनी हो easiest आपको लाइब दिखाऊंगा तो दोस्तों बिना फीड के अभी आपके वेबसाइड में आएगा फीड कितना जरूर है मैं आपको दिखा रहा हूँ इस वीडियो में तो देखिए अगर आपके फीड आ गया है ना तो आपका साड़ी जो आर्टीकेल है ना एक पेज में आ जाएगा यानि आपका जो भी इन्पोर्टेंट बाला आर्टीकेल है सब कुछ लोग देख सकते हैं एक बार में कस्ट्रम को दिखा सकता है इसलिए फिड इतना ज़रूरी है यानि प्लाट्साम है या इस फीड को अगर आप अपने ब्लॉगर डच्रीक में लगाते हो ना तो दोस्तों आपके वेड्साइट हमेसा ही एड्सेंस के लिए टैयर हो जाएगा अप जब भी चाहो और यह से बहुत सारे ट्रैफिक आता है ठीक है फीच के दौरान और ट्रैफिक एनलाइज भी कर सकते हो तो आभी मुझे जो फीड में बना आया उसको लागाना है अभी लेयाउट में जाऊंगा प्यांग करों कर सकते हो कनने के बाद में यहांपे लिंक डाला था तो इसमें जो लिंक है इस लिंक का जागा है अए उस फीट का URL लगाना है तो अब इसको सेफ कर देता हूं सिंपल आज हम इसको भी सेफ कर देता हूं तो मेरा to a mask हो गया तो अभी मेरा वैपसाइड में open करता हूं हो कि भाई RSS feed में redirect होता है या नहीं तो देखिए आप दोस्तों RSS feed में आ गया है तो ऐसे ही करके आप आपके website में RSS feed लगा सकते हो और AdSense के लिए apply कर सकते हो जरूर आपको AdSense का approval मिल जाएगा तो दोस्तों वीडियो कैसा रहा आप comment box से comment करिए और जो मेरे चैनल को नहीं देख रहा है चैनल को जबती से subscribe कर दिजिए आप